16 मई को ghost of tsushima PC पर रिलीज़ होने जा रही है। ये गेम आपको वही प्ले स्टेशन के फिक्स प्राइस चार हज़ार रुपये में स्टीम पर देखने को मिल जाएगी। पर मेन बात इसके ग्राफिक रिक्वायरमेंट पर आती है, क्या ये गेम आपके पीसी या लैपटॉप में अच्छे से रन कर पाएगी या नहीं, चलिए देखते हैं। सेवेंटी फाइव जी बी की स्टोरेज स्पेस आपको चाहिए इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। जो मिनिमम सेटिंग्स, जो यानी कि लो या वेरी लो सेटिंग्स होती हैं, उसके लिए जो ग्राफिक कार्ड रिक्वायर्ड है वो है हमारा G T X nine sixty और जो recommended setting generally medium setting को ही रिकमेंडेड सेटिंग कहते हैं, उसके लिए जो ग्राफिक कार्ड रिक्वायर्ड है वो है R T x twenty sixty. अब मेरी तरह जितने भी यूज़र्स हैं जिनके पास G T x sixteen fifty है और उसे मैं R T x twenty sixty से कंपेयर करूं तो R T X twenty sixty double powerful है, डबल फ्रेम्स देता है in comparison to G T X sixteen fifty. तो अगर ये गेम मीडियम सेटिंग्स पर आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी के साथ चलने वाली है तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो सिक्सटीन फिफ्टी में ये लो सेटिंग एफ एस आर अनेबल करके तीस से पैंतीस फ्रेम मुश्किल से देगी। अब सिक्सटीन फिफ्टी वाले यूज़र्स अगर इस गेम को प्री परचेज़ करना चाहते हैं तो फ़िलहाल तो मैं उन्हें रिकमेंड नहीं करूँगा। हम गेम को रिलीज़ होने देते हैं, बेंचमार्क करेंगे और देखेंगे क्या कौन सी सेटिंग इस गेम को चलाने के लिए बेस्ट रहेगी। हाँ, अगर आपके पास सिक्सटीन सिक्सटी, थर्टी फिफ्टी या उससे भी अच्छा कोई ग्राफिक कार्ड है तो बेझिझक आप इस गेम को प्री परचेज भी कर सकते हैं और अच्छे फ्रेम्स और अच्छी सेटिंग पर खेल भी सकते हैं।